Audio Jungle.
नमस्कार, मैं अक्सा वेद अंसारी और आप देख रहे हैं INBCN News की खास मुलाकात ये कार्यक्रम। तो इस कार्यक्रम में हम जहां किसी एक विशेष मुद्दे को लेकर गणमान्य व्यक्तियों से उस पर खास चर्चा करते हैं, तो आज का भी मुद्दा कुछ खास है जो कि जुड़ा है कर्नाटक से। जी हाँ, कर्नाटक जिसे अंजनाद्रि पर्वत श्रृंखला को बजरंग बली का जन्म स्थान माना जाता है। इन्हीं बजरंग बली के नाम पर चुनाव के दौरान कर्नाटक की राजनीति में तूफान आ गया है। इस तूफान का सबब इस बार कांग्रेस बन गई है। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में वादा किया कि अगर पार्टी सत्ता में आती है तो संगठन बजरंग दल और पीएफआई को बैन किया जाएगा। इस मामले को लेकर अब पूरे देश में बजरंग दल की ओर से शांतिपूर्वक आंदोलन किए जा रहे हैं। अब इस मामले पर जहां बजरंग दल की पीएफआई जैसे आतंकी संगठन से तुलना की गई है, अब इस पर बजरंग दल की क्या भूमिका है और इस मामले पर क्या है बजरंग दल के विचार, जानते हैं इस आज की खास मुलाकात में। तो इसके साथ चर्चा करने के लिए हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्ष गोविंद शेंडे जी। तो सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। तो सबसे पहले आपसे यही जानना चाहते हैं कि जो कर्नाटक में अभी मुद्दा सबसे ज्यादा गरमाया हुआ है, इस पर क्या है बजरंग दल का, बजरंग दल की प्रतिक्रिया?
ऐसा है कि ये जो विषय कांग्रेस ने कर्नाटक के अंदर उठाया, एक अनावश्यक विषय जिसकी कोई आवश्यकता नहीं थी, और इसको कांग्रेस का की अकल का दिवालियापन कहा जाएगा। ये एक ऐसा संगठन जो देश के अंदर समरसता की दृष्टि से, सेवा की दृष्टि से, गौरक्षा की दृष्टि से, हिंदू मठ मंदिर, साधु संत, हिंदू कन्या, इनकी रक्षा की दृष्टि से आतंकवाद के विरोध में काम करता है, ऐसे एक संगठन का पीएफआई जैसे आतंकवादी संगठन के साथ में उसको जोड़ देना, यही कांग्रेस की अकल का दिवालियापन है और उसका खामियाजा उसको भुगतना पड़ेगा।
गोविंद जी, क्या लगता है कि कर्नाटक में अभी चुनाव सिर पर है और कांग्रेस का ये दाव किस तरह का है? क्या इसमें कांग्रेस की अकलमंदी है या फिर कांग्रेस का ये कोई दाव है? इस पर क्या विचारधारा रखते हैं आप?
कांग्रेस ने क्या सोच करके ये विषय को उठाया, ये तो वही बता सकते हैं, परंतु ये जो कांग्रेस की हमेशा से हिंदू विरोधी मानसिकता है, चाहे राम जन्मभूमि का विषय हो, चाहे राम सेतु का विषय हो, अभी जो काशी का विषय चल रहा है, मथुरा का विषय है, पूरे देश भर में ऐसे अनेक स्थान हैं जिनके विवादित कहा जा सकता है और जिसके बारे में कांग्रेस की भूमिका बड़ी अस्पष्ट है और कांग्रेस हमेशा से हिंदू विरोधी गतिविधियों को प्रोत्साहन देने का काम करती है। उसी के अंतर्गत ये एक तुष्टिकरण की राजनीति के तहत मुस्लिम वोटों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए और बजरंग दल जैसे संगठन को पीएफआई के साथ जोड़कर और प्रतिबंध की बात की है तो पीएफआई तो ऑलरेडी प्रतिबंधित है, उसके ऊपर तो बैन ऑलरेडी है और बजरंग दल के ऊपर तो किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध है नहीं। तो इस प्रकार की तुलना करना और इस प्रकार की बात करना यह बड़ा हास्यास्पद है।
गोविंद जी, अब आप हमारे साथ इस वक्त मौजूद ही है ही तो बजरंग दल से जुड़ा अभी मुद्दा पूरे कर्नाटक के साथ साथ पूरे भारत में अभी बहुत काफी उठ रहा है। अ, कई लोग अभी बजरंग दल के बजरंग दल के जो कार्यकर्ता है वो शांतिपूर्वक अभी आंदोलन कर रहे हैं। तो अगर इसी तरह जैसे कांग्रेस के इस पत्र में कहा गया, घोषणा पत्र में कि अगर सरकार आती है तो बैन लगा दिया जाएगा, तो अभी जो आंदोलन किए जा रहे हैं शांतिपूर्वक, क्या आगे ये उग्र हो, हो सकता है?
ये तो परिस्थितियाँ कैसी आती है उसके ऊपर रहेगा। पूरे देश में हम बजरंग दल के कार्यकर्ताओं के माध्यम से और समाज के अन्य लोग भी जो बजरंग दल के कार्य को पसंद करते हैं, समझते हैं, वो लोग भी और इसका विरोध कर रहे हैं। मैं पिछले दो तीन दिनों से टीवी डिबेट अनेक अलग अलग चैनलों के ऊपर भी देख रहा हूँ, तो अच्छे अच्छे लोग भी उसके अंदर इन सब बातों का विरोध कर रहे हैं कि ये एक नया अनावश्यक विषय इन्होंने खड़ा किया है। तो पूरे देश के अंदर बजरंग दल तो विरोध करेगा ही करेगा। और अभी तो मुझे आवश्यकता लगती नहीं कि किसी प्रकार की उग्र आंदोलन की आवश्यकता होगी, लेकिन जितने कांग्रेस शासित राज्य है उनके मुख्यमंत्रियों की भी जो मंशा आई है सामने, छत्तीसगढ़ के भूपेंद्र जी हों, चाहे राजस्थान में अशोक जी गहलोत हों, इन्होंने जिस प्रकार की प्रतिक्रियाएँ दी है उसको देखते हुए ऐसा लगता है कि कांग्रेस इस विषय को आगे बढ़ाएगी और यदि आगे बढ़ाती है तो उसके परिणाम भी निकलेंगे, बजरंग दल के कार्यकर्ता सड़क पर निकल के इसका विरोध करेंगे। और ये हमारी जो विरोध करने की जो हमारी बात है ये सैद्धांतिक है, हमको संवैधानिक अधिकार है कि हम अपने संगठन का बचाव और आपके द्वारा किए जा रहे भ्रामक प्रचार का विरोध हम पुरजोर तरीके से करेंगे। जैसी जैसी आवश्यकता होगी वैसे वैसे हम आंदोलन करेंगे और पूरे देश में इस समय आंदोलन चल रहा है।
जिस तरह बजरंग दल को पीएफआई एक आतंकी संगठन से उसकी तुलना की गई है, जबकि हम जानते हैं कि पीएफआई एक आतंकी संगठन है, उसके कार्य क्या है। तो हम चाहते हैं कि आप एक बार बजरंग दल के जो कार्य है उस पर एक दृष्टि डालें।
पीएफआई के काम सर तन से जुदा के नारे, और सिर्फ नारा नहीं तो सर तन से जुदा करते हुए वीडियो वायरल करना, अमरावती की घटना हो चाहे राजस्थान की घटना हो, क्या इसका इस प्रकार का कोई भी कृत्य बजरंग दल ने कभी किया है? इसलिए तुलना ही एक प्रकार से गलत है। बजरंग दल किस प्रकार के काम करता है? तो अभी हमने संस्कार सप्ताह मनाया, जिसके अंदर हमने पूरे स्मशानों की स्वच्छता की। हम गौरक्षा के लिए आंदोलन करते हैं। हमारा कार्यकर्ता जिस प्रकार जिस प्रदेश के अंदर गौरक्षा के ऊपर, गौ हत्या के ऊपर और गौ तस्करी के ऊपर प्रतिबंध लगा हुआ है, ऐसे राज्यों में भी और गौ तस्करी होती है, गौ हत्या होती है, तो वहाँ बजरंग दल का कार्यकर्ता जाकर के उसको रोकने का काम करता है और ये करने के लिए वो अपनी जान हथेली पर लेकर के जाता है। अनेक बार संघर्ष होते हैं, मारपीटें होती है, पुलिस द्वारा मुकदमे तैयार किए जाते हैं, मुकदमे बनाए जाते हैं। गाड़ी को रोकना इतना आसान नहीं है। अभी अभी की घटना है अपने ही इसी विदर्भ प्रांत की ही कि वो पुलिस वाले को ही उठा करके लेके चले गए। तो इस प्रकार की जब पुलिस के साथ घटना हो सकती है जो तस्करों के द्वारा, तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं के साथ में किस प्रकार की होती होगी? फिर भी बजरंग दल का कार्यकर्ता अपनी जान को हथेली पर रख करके गौ माता की रक्षा करने के लिए रात बेरात 24 घंटे तैयार रहता है। ये काम करता है बजरंग दल। समाज के अंदर विश्वास निर्माण करने का काम करता है कि जिस समाज के अंदर हिंदुत्व को लेकर के एक निराशा का भाव आ गया था, अपने आप को हिंदू कहने में डरता था, वो आज समाज हिंदू इस नाते से खड़ा है। समाज के अंदर सीना तान के चलता है, उसको विश्वास है कि कभी कोई समस्या आएगी तो मेरे साथ बजरंग दल खड़ा होगा। मंदिर है, मठ है, साधु है, संत है, हिंदू कन्याएँ हैं। ये जिस प्रकार से लव जिहाद के प्रकरण चल रहे हैं, जिस प्रकार से बहनों के साथ में, बेटियों के साथ में छेड़छाड़ होती है, ऐसे सारे प्रकरण को लेकर के लोग जाते किसके पास है? पुलिस के पास में बाद में जाते हैं, बजरंग दल के कार्यकर्ता के पास पहले आते हैं। तो पुलिस से ज्यादा विश्वास बजरंग दल के ऊपर आम जनता का है। यह है बजरंग दल। इसलिए इस प्रकार की बात करना यह अपने आप में बेमानी है।
गोविंद जी, आप महाअनुभवी है, तो जैसा कि आ, अभी जो ये मुद्दा गरमाया हुआ है, क्या आपने इससे पहले भी, इससे पहले भी क्या बजरंग दल को केंद्र बिंदु बना के ऐसे ही उस पर निशाना साधा गया है? क्या इसी तरह की बयानबाजी, इसे रोकने का मामला इससे पहले भी क्या आपके अनुभव में सामने आ चुका है?
अनेक बार हुए, अनेक बार। मैं विश्व हिंदू परिषद के साथ में उन्नीस सौ चौरासी के साथ में हूँ, चौरासी से मैं विश्व हिंदू परिषद का काम कर रहा हूँ। अनेक विषय ऐसे आए कि जो हर बार केंद्र के अंदर बैठी हुई कांग्रेस की सरकार, चाहे प्रदेशों के अंदर बैठी हुई कांग्रेस की सरकार, पता नहीं किस बात को लेकर के हिंदू संगठनों के साथ में द्वेष रख करके आरएसएस पर प्रतिबंध लगाओ, बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाओ, विश्व हिंदू परिषद पर प्रतिबंध लगाओ, ये हमेशा से कहते हैं और हमेशा मुंह की खाते हैं। तो शुरू से यदि विचार किया जाए तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी संघ को समाप्त करने का प्रयत्न किया। गांधी की हत्या जैसा झूठा आरोप संघ पर लगा करके संघ पर प्रतिबंध लगाया, क्या हुआ? आखिर संघ बरी हुआ। संघ के ऊपर किसी प्रकार का कोई लांछन गांधी की हत्या का नहीं है। और इसलिए पिछले दिनों कांग्रेस के एक बड़े नेता जिन्होंने गांधी हत्या का विषय लेकर के संघ पर आरोप लगाया एक चुनावी एक सभा के अंदर, तो उनके खिलाफ जब मुकदमा दायर किया तो माफी मांग करके वापस आए। तो इस प्रकार से संघ को भी बदनाम करके और संघ के ऊपर भी प्रतिबंध लगाने के प्रयत्न किए। उसी प्रकार से विश्व हिंदू परिषद के साथ में भी हुआ। अनेक प्रकरणों के अंदर विश्व हिंदू परिषद पर हर बार कुछ भी घटना हुई कि विश्व हिंदू परिषद प्रतिबंध लगाओ, बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाओ, कुछ भी हुआ तो बजरंग दल जिम्मेदार है। कहीं मॉब लिंच, मॉब लिंचिंग हो गई, बजरंग दल जवाबदार है, बाद में पता लगता है कि वो कुछ और ही लोग थे। तो इस प्रकार से हर बार बात को लेकर के एक टारगेट करके बजरंग दल या विश्व हिंदू परिषद या आरएसएस को टारगेट करना ये उचित नहीं है। और इधर घटना घटती है और इधर आपको पता लग जाता है कि ये घटना किसने की है। बहुत, आप तो बहुत ज्ञानी है, दिव्य दृष्टि है इसका मतलब आपके पास में, इतनी दिव्य दृष्टि आपके पास में है तो इस देश के लिए कुछ सुरक्षा के तंत्रों के अंदर उसका उपयोग करिए। उस सुरक्षा तंत्र के अंदर जो बॉर्डर के ऊपर जो सारी घटनाएं घट रही है, अपनी उस दिव्य दृष्टि का वहां उपयोग करिए तो देश का कुछ भला हो जाएगा।
आपको क्या लगता है क्यों हर बार इन्हीं मुद्दों को टारगेट किया जाता है? क्या देश का माहौल, आ, आपस में राज्यों का माहौल खराब करने के लिए, आपके विचार क्या है, क्यों इन मुद्दों को बार-बार उठाया जाता है?
राजनीतिक लाभ उठाने के लिए, राजनीतिक लाभ उठा, अल्पसंख्यक समाज को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए कि हम आपके हितैषी हैं, यह दर्शाने के लिए इस प्रकार की भाषा का प्रयोग इनके द्वारा किया जाता है। परंतु अब अल्पसंख्यक समाज भी समझ गया है कि ये हमारे हितैषी नहीं है, इन्होंने हमारा उपयोग किया है और हमको मूर्ख बनाया है। यह अल्पसंख्यक समाज भी समझ गया है और इसलिए पूरे देश से इनका खात्मा हो रहा है। उत्तर प्रदेश जैसा राज्य जहाँ भारतीय जनता पार्टी दोबारा चुनाव जीत करके आई है और बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ से कांग्रेस का बिल्कुल समाप्त हो गई है, बिल्कुल कोई नाम लेवा नहीं बचा, इनको फिर भी बात समझ में नहीं आ रही है, तो ये अपने आप को आत्महत्या की ओर लेकर के जा रहे हैं। ये कांग्रेस के नेतृत्व की असफलता है।
इस तरह सिर्फ बजरंग दल पर बैन लगाने का नहीं, इसे पीएफआई जैसे आतंकी संगठन से जोड़ा भी गया है। तो क्या आपको लगता है कि ये जो राजनीतिक नेता है वो ऐसा करके लोगों को आपस में लड़ाने की कोशिश करते हैं, इस पर क्या, क्या कहना चाहिए?
बिल्कुल सही बात है। एक भ्रम का वातावरण निर्माण करना, अस्पष्टता का वातावरण निर्माण करना, एक द्वेष का भाव निर्माण करना, दो समाजों को आपस में लड़वाने का काम करना, यही इसके पीछे का उद्देश्य है। उसके, उसके ऊपर फिर राजनीतिक रोटी सेकना कि हम देखो पहले ही कहते थे। इसलिए ये जनता से भी मैं अपील करता हूं, आम जनता से भी अपील करता हूं कि इनके भ्रम जाल में न फंसे। विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल जैसा संगठन इस देश की, भारत माता की सेवा करने के लिए है, समाज की सेवा करने के लिए है। इस भारत को फिर से विश्वगुरु बनाने के उद्देश्य को लेकर के विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल काम करता है। इसलिए इस प्रकार के भ्रम जाल के अंदर भी हम न फंसे, ऐसी मैं आम जनता से भी अपील करता हूं।
कांग्रेस द्वारा कहा गया कि अगर हम सत्ता में आते हैं तब इस पर बैन लगा दिया जाएगा। वहीं हाल ही में कर्नाटक के सीएम बोम्मई का ये बयान आया है कि फिक्र ना करें कि कर्नाटक में आने वाली सरकार कांग्रेस की नहीं होगी तो वो किस तरह बैन लगाएँगे। तो क्या लगता है चुनाव पर क्या असर होगा? मतलब कांग्रेस की सरकार क्या जो इतने कॉन्फिडेंट के साथ कहा जा रहा है कि हम आएँगे तो बैन लगा दिया जाएगा, तो क्या आने वाले चुनाव में क्या नजारा देखने को मिलेगा?
वैसे तो मैं राजनीतिक चर्चा करता नहीं, चुनावी राजनीतिक चर्चा मैं करता नहीं, परंतु यह विषय हमारे साथ में जुड़ गया है, इसलिए इस पर कुछ टिप्पणी करना आवश्यक है। कर्नाटक की जनता इस बात को समझ गई है और इसलिए जो पूरे प्रांत के अंदर जिस प्रकार से वहाँ पर इस विषय का विरोध वहाँ पर हो रहा है, उसको देखते हुए मुझे ऐसा लगता है, और वहाँ पे जो हमारे संगठन के कार्यकर्ता है उनसे जो मेरी चर्चाएँ भी हुई है उसके अनुसार मुझे ऐसा लगता है कि कांग्रेस वहाँ पर हारने वाली है और इसी का फ्रस्ट्रेशन उनके घोषणा पत्र के अंदर हमको दिखता है और उनकी बातों में हमको दिखता है। और इसलिए बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और सरकार में आ भी जाए, किसी प्रकार से आ भी जाए, तो उनमें इतनी ताकत नहीं है कि वो बजरंग दल के ऊपर प्रतिबंध लगा ले। ये तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ।
मैं ये जानना चाहती हूँ कि जिस तरह पत्र में जो घोषणा की गई है कि ऐसा किया जाएगा, तो इस पर विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल का क्या जवाब है कांग्रेस के लिए?
जवाब यही है कि आप एक तो चुनाव जीतने वाले हो नहीं, इसलिए तो होगा नहीं। मान लो खुदा न खास्ता आप जीत गए तो करके देख लेना उसका क्या परिणाम होता है वो भी देखना। बजरंग दल पूरे देश के अंदर आंदोलन करेगा इसके लिए। प्रतिबंध जैसी कोई भाषा का इस देश के अंदर अब चलेगा नहीं। हिंदू संगठनों के ऊपर किसी प्रकार का भी प्रतिबंध सहन नहीं किया जाएगा, उसका पुरजोर विरोध किया जाएगा।
मैं आपसे आखिर में यही जानना चाहूंगी कि इसी तरह जब भी चुनाव नजदीक आते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा मुद्दा उठा दिया जाता है इन्हीं नेताओं के अंदर के लोगों का ध्यान उससे हटकर, चुनाव से हटकर लोगों को आपस में ही लड़ा दिया जाता है। तो इस पर आप अध्यक्ष के तौर पर लोगों को, जो जनता देख रही है और साथ ही कर्नाटक के साथ साथ पूरे देश के लोगों को क्या कहना चाहोगे आप?
इस भ्रम में न फंसे। जिस प्रकार से राजनीतिक दल अपने निजी स्वार्थ के लिए, वोटों की राजनीति के लिए, वोट बटोरने के लिए समाज के अंदर विभाजन निर्माण करने का काम करते हैं, उसमें हम न फंसते हुए अपने स्वविवेक का उपयोग करें। देश, समाज और प्रांत इसके हित में जो राजनीतिक दल है, जो राष्ट्रीय विचार व्यक्त रखते हैं, समाज का हित ध्यान में रखते हैं, धर्म, संस्कृति, परंपराओं का रक्षण करने का काम करते हैं, ऐसे राजनीतिक दल को ही चुने, इतना मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ आज की इस खास मुलाकात में। ये थे हमारे साथ गोविंद शेंडे जी, जो है विश्व हिंदू परिषद के अध्यक्ष, जिन्होंने हमें कर्नाटक से जुड़े इस बजरंग दल से जुड़े और पीएफआई से तुलना करने पर इस पूरे मामले पर काफी अच्छी प्रतिक्रिया दी। क्या विचारधाराएं है और किस तरह लोगों को महज लड़ाया जा रहा है, इस पर हमने इनसे जाना। एक बार बहुत आपका फिर से धन्यवाद। तो आज के हमारे इस कार्यक्रम में बस इतना ही। अन्य खबरें के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।
Audio Jungle.